भाई तुम्हें कहां से पता है कि ऑपरेटर ये कर रहा है? ऑपरेटर तुम्हारा चाचा थोड़ी ना है भाई कि तुम्हें आके बता रहा है कि मैं ये कर रहा हूँ। बात समझो, ये सब बेवकूफी में पड़ने से अच्छा कि भाई एस एल हंटिंग कहाँ पे हो रही है, एस एल हंटिंग पकड़ो, सिर्फ एस एल हंटिंग ही होती है, होती होगी मार्केट में, लेकिन तुम प्राइस एक्शन देखो ना भाई, बीस मिनट में खोल के दिखाऊं कहाँ पे एस एल हंटिंग हो रही है, मेरे को बता दो। बीस मिनट में कभी एस एल हंटिंग वगैरह तो होती नहीं है। कुछ लोग बिना स्टॉप लॉस के क्यों ट्रेड करते हैं पता है? क्योंकि उन्हें उम्मीद ये रहती है कभी ना कभी मार्केट पलटेगा। तो हमें ये नहीं करना, ये अवॉइड करना, इस वजह से हम ये जो है स्टॉप लॉस लगाते हैं और इसी कारण स्टॉप लॉस लगाया जाता है। तो स्टॉप लॉस लगाने का कारण I hope तुम समझ गए होंगे कि क्यों हम लोग स्टॉप लॉस लगाते हैं, कि मार्केट को थोड़ा सा स्पेस दे और अगर गलत हो गए तो हम लोग उसको एक्सेप्ट। मॉर्निंग जी, क्या हाल है? I hope तुम बढ़िया कर रहे होगे अपने ट्रेडिंग में। आज है संडे का दिन और जैसे कि आप लोगों को पता है कि हर संडे और सैटरडे हम लोग कुछ नया सीखते हैं, तो आज भी हम कुछ नया सीखेंगे, कुछ रियलिटी जानेंगे मार्केट के बारे में, सच क्या है और क्या क्या चीजें करनी चाहिए, क्या क्या चीजें अवॉइड करनी चाहिए एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के लिए, एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने के लिए, वही आज हम लोग जानेंगे। और आज का टॉपिक जो होने वाला है वो है एस एल हंटिंग। क्या सच में होती है? सबसे पहली बात तो क्या एस एल हंटिंग सच में होती है, और होती है तो कैसे बचे, अगर नहीं होती है तो क्या करना चाहिए, कैसे हमें जो है स्टॉप लॉसेस लगाने चाहिए, कहां पे स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, डजेंट मैटर ऑप्शन बाइंग करो ऑप्शन सेलिंग करो, कहां पे जो है तुम्हें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। देखो, ये जो एस एल हंटिंग करके ये जो शब्द घूम रहा है ट्रेडिंग कम्युनिटी में या यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे कहीं पे भी कि भाई एस एल हंटिंग होती है, एस एल हंटिंग होती है, तो जितने भी लोग ये बोल रहे हैं एस एल हंटिंग होती है, सबसे पहली ये मेरी बात कि भाई ये लोग एक मिनट में काम कर, मैंने जितना भी जो है देखा हूं, मैंने जितने लोगों को ये एक एक मिनट पे ट्रेड कर रहे हैं, एक बात समझो मेरी, सौ चीजें होती है, मतलब मार्केट ऊपर जाता है नीचे जाता है, हर चीज कर लेता है भाई। तुम एक मिनट में कहां से मेरे भाई कहां से प्रिडिक्ट कर लोगे कि भाई ये एस एल हंटिंग कर रहा है? क्योंकि क्या होता है मालूम, अभी तुम पंद्रह मिनट थर्टी मिनट्स में आओगे ना भाई तो एस एल हंटिंग वगैरह तुम्हें दिखेगी नहीं मार्केट में, तुम्हें कुछ नहीं दिखेगा ये सब। लेकिन तुम एक मिनट में जाओगे, दो मिनट में जाओगे, पांच मिनट में भी होते भाई, पांच मिनट में भी बहुत ये सब चीजें होती। तो ये एक से पांच मिनट में, जब मैं भी खुद पांच मिनट में करता था, मैं कितनी जो है you know aggressively trade करता था, तुमने देखा होगा पहले के वीडियो। तो जब मैंने थर्टी मिनट्स पे पंद्रह मिनट पे शिफ्ट किया ना, तो मेरे को पूरा सिनेरियो ही चेंज दिख रहा था भाई। जो चीजें मुझे अवॉइड करनी थी ना वो ऑटोमेटिकली अवॉइड हो जा रही थी। ये एस एल हंटिंग, ये ऑपरेटर ये कर रहा है वो कर रहा है, भाई तुम्हें कहां से पता है कि ऑपरेटर ये कर रहा है? ऑपरेटर तुम्हारा चाचा थोड़ी ना है भाई कि तुम्हें आके बता रहा है कि मैं ये कर रहा हूँ। कितने लोग हैं भाई, चलो तुम इंस्टीट्यूशनल लेवल पे कहीं पे काम करते हो, कहीं पे जॉब की है तो तुम्हें पता है, तो वो बंदा बोल रहा है ना आके कि भाई ऐसे सब चीजें होती है, एस एल हंटिंग होती है, ये करते वो करते, तो मैं मान भी लूं एक बार को। बट यहाँ पे भाई अंधाधुन बस क्या ऑपरेटर चला रहा मार्केट, तुम्हें कहां से पता भाई ऑपरेटर चला रहा है? ठीक है भाई, पता है मार्केट में पैसे चाहिए मार्केट को मूव करने के लिए, बट हो सकता है अभी जैसे गेम स्टॉप हो गया भाई, फॉरेन में जो है रिटेलर्स ने एक हेज फंड की वाट लगा दी, तो मतलब क्या वहां पे भी हेज फंड कर रहे हैं ये। मैं ये नहीं बोल रहा रिटेलर्स इतना मूव कर सकते हैं मार्केट को या ऑपरेटर ही मूव करता है, मैं ये बोल रहा हूं कि हम लोग अगर ऑपरेटर कर भी रहा है तो उनकी सोच तो नहीं पकड़ सकते ना हम लोग। हम लोग ये तो नहीं बोल सकते कि भाई रिटेलर अभी ये करने वाला, ऑपरेटर अभी ये करने वाला, ऐसा कोई कोई भी नहीं होता भाई। बात समझो, ये सब बेवकूफी में पड़ने से अच्छा कि भाई एस एल हंटिंग कहाँ पे हो रही है, एस एल हंटिंग पकड़ो, सिर्फ एस एल हंटिंग ही होती है, होती होगी मार्केट में, लेकिन तुम प्राइस एक्शन देखो ना भाई, तीस मिनट में खोल के दिखाऊं कहाँ पे एस एल हंटिंग हो रही है, मेरे को बता दो। तीस मिनट में कभी एस एल हंटिंग वगैरह तो होती नहीं है। तीस मिनट में कितनी क्लियर चार्ट तुम आज जाके देख लो भाई, खोल के ट्रेडिंग व्यू खोलो, तीस मिनट का चार्ट बैंक निफ्टी में लगाओ और देखो भाई क्लोजिंग के बेसिस पे, हाँ क्लोजिंग के बेसिस पे मैं बात कर रहा हूँ। वन मिनट में भाई इतने सारे चीजें कहाँ पे मार्केट जाके ऊपर जाके ब्रेकआउट भी कर देगा वन मिनट में शायद, लेकिन वही पंद्रह मिनट तीस मिनट में ब्रेकआउट नहीं करेगा, ब्रेकआउट करके क्लोज कर देगा वन मिनट में। लेकिन ये सब चीजें पंद्रह तीस मिनट में क्यों नहीं हो रही भाई, ये ऊपर जाके क्लोज होके फिर नहीं। हाँ फेक ब्रेकआउट्स होते हैं, ये मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि फेक ब्रेकआउट्स नहीं होते, फेक जो है ब्रेकआउट्स होते हैं मार्केट में, ठीक है, और ये सब चीजें होती होगी, लेकिन तुम्हें क्यों पकड़ना है भाई। एस एल हंटिंग ही हो रही है ज्यादातर, मैं देखा हूं ना भाई एक मिनट में ही ये लोग ट्रेड कर, अगर तुम भी एक मिनट में ट्रेड करना चाहते हो तो वो स्कैल्पर बनना है तुम्हें, तो तुम्हारा कोई अलग ही तुम्हें चैनल को फॉलो करना चाहिए, ये चैनल को फॉलो नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैं डायरेक्शनल चीजें बताता हूँ और जो रियलिटी है वही बताता हूँ भाई। मेरी क्या सोच है मार्केट को लेके वही मैं बताता हूँ। अगर ये सब चीजें अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कर देना भाई, नीचे लाइक का बटन मिल जाएगा, और सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे भाई। दो सौ बीस के ऊपर अभी जो है सब्सक्राइबर चल रहे हैं। Thank you भाई इतना सारा प्यार देने के लिए। मेरे को भी अच्छा लग रहा है ये देख के कि भाई लोग जो है रियलिटी जानना चाहते हैं, सच सुनना चाहते हैं। तो अभी आगे बढ़ते हैं। चलो अगर मैं मान भी लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं मान भी लेता हूँ कि एस एल हंटिंग होती है, एक मिनट के लिए मान लेते हैं, चलो एस एल हंटिंग होती है, ये तो एस एल जो है स्टॉप लॉसेस कैसे लगाया जाए मार्केट में। देखो मैं तुम लोग को पहले है ना मीनिंग समझा देता हूँ कि स्टॉप लॉस होता क्यों है और क्यों स्टॉप लॉस लगाया जाता है, क्योंकि कुछ लोगों को मीनिंग ही नहीं पता कि भाई स्टॉप लॉस होता क्या है। देखो स्टॉप लॉस क्या होता है कि मैंने एक डायरेक्शन जो है मार्केट में एक पोजीशन बनाई, किस चीज के लिए कि मार्केट ऊपर जाएगा, फॉर एग्जाम्पल के लिए कि मार्केट ऊपर जाएगा। अब हम स्टॉप लॉस क्यों लगाते हैं? स्टॉप लॉस इसलिए लगाते हैं कि अगर मार्केट ऊपर नहीं गया, अब देखो दो चीजें होती है, मार्केट नीचे ही चले जाएगा या तो नीचे जाके फिर पलटेगा मार्केट में। हम लोग ने शायद थोड़ी सी जल्दी एंट्री कर दी, हमें नहीं पता कि हमारी एंट्री जो है एग्जैक्ट है कि नहीं। हम लोग क्या करते हैं, पहले ट्राई करके देखते हैं। इसके लिए मैं स्टार्टिंग में क्या करता हूँ, छोटी क्वांटिटी डालता हूँ पहले देखने के लिए कि मार्केट यहाँ से पलट भी रहा है कि नहीं, कि अगली कैंडल खुल के जो है नीचे जा रही है।
तो इस वजह से पहले ट्राई करते बराबर। उस ट्राई जो हम लोग जो यहाँ पे पोजीशन बना रहे हैं ऊपर जाने के लिए, तो इसमें हम लोग स्टॉप लॉस क्यों लगा रहे हैं भाई, कि अगर गलत हो गए, ठीक है, मार्केट को पहले थोड़ा सा स्पेस देते हैं, थोड़ा सा स्पेस दे के देखते हैं मार्केट को कि भाई ये यहाँ पे थोड़ा सा घूम के वापस से पलटने के लिए इसको थोड़ा सा स्पेस दे दो। अगर ये लेवल के नीचे आ रहा है ना मार्केट, मतलब कि हमारा डायरेक्शन गलत हो गया मेरे भाई। स्टॉप लॉस इसलिए लगाया जाता है कि हम लोग सोच रहे हैं कि भाई यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, लेकिन थोड़ा सा हमें जो उसको स्पेस देना पड़ेगा जहां पे वो थोड़ा सा शायद हो सकता है कि ऊपर या नीचे जाए पहले और फिर मार्केट हमारे डायरेक्शन में जाए। और वो कितना स्पेस हो सकता है ये तुम्हें अंदाजा लगाना पड़ेगा। तुम ये नहीं बोल सकते कि यही लो से मार्केट पलटेगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि विक बनती है। देखो मार्केट क्या करता है, लो तोड़ता है, थोड़े बहुत you know लोगों को दिखाता है कि भाई ब्रेकआउट हो गया, ब्रेकआउट हो गया, जैसे कि मैं फेक ब्रेकआउट या एस एल हंटिंग ही बोल लो उसको, भाई एस एल हंट करवाता है, सब लोग बोलते हैं हाँ ठीक है भाई एस एल हंट करवाता है, फिर मार्केट पलटता है। तो वो विक जो बनती है ना, तो कितना तुम स्पेस देने के लिए रेडी हो मार्केट को, जहां से मार्केट नीचे आए और फिर पलटे, तो वो स्पेस कितना हो सकता है, सौ पॉइंट हो सकता है बैंक निफ्टी में, दो सौ पॉइंट हो सकता है, अढ़ाई सौ पॉइंट हो सकता है, ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। और तुम उस हिसाब से अपनी रिस्क एपेटाइट के हिसाब से फिर क्वांटिटी डिसाइड करो, लॉट साइज डिसाइड करो कि मैं एक लॉट पे इतना जो है ना मार्केट को मूव करने के लिए दूंगा। समझ रहे हो मेरी बात कि भाई सौ दो सौ पॉइंट अगर मार्केट मेरे ऑपोजिट जा रहा है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल डेढ़ सौ पॉइंट के ऊपर मार्केट जो है अगर हमारे ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसके आगे मतलब नहीं बनता मार्केट में बैठने का कि भाई यहाँ से पलटेगा। इसके बाद उम्मीद नहीं रहती, क्योंकि डेढ़ सौ पॉइंट अगर यहाँ पे मूव कर गया ना मार्केट, तो फिर मेरे ख्याल से कि हमारी डायरेक्शन गलत है, इस वजह से मार्केट जो है डेढ़ सौ पॉइंट अलग साइड पे मूव हुआ है। इस वजह से मैं जो है उतना स्टॉप लॉस देता हूं मार्केट को जितना उसको मूव होने के लिए, मतलब उसको स्पेस रहे और वहां से पलट पाए मार्केट। एक उम्मीद हो कि भाई ऊपर जाके भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा पलट सकता है, लेकिन एक टाइम के बाद जाके वो उम्मीद खत्म होनी चाहिए। कुछ लोग बिना स्टॉप लॉस के क्यों ट्रेड करते हैं पता है? क्योंकि उन्हें उम्मीद ये रहती है कभी ना कभी मार्केट पलटेगा। तो हमें ये नहीं करना, ये अवॉइड करना है, इस वजह से हम ये जो है स्टॉप लॉस लगाते हैं और इसी कारण स्टॉप लॉस लगाया जाता है। तो स्टॉप लॉस लगाने का कारण I hope तुम समझ गए होगे कि क्यों हम लोग स्टॉप लॉस लगाते हैं, कि मार्केट को थोड़ा सा स्पेस दे और अगर गलत हो गए तो हम लोग उसको एक्सेप्ट कर। तो I hope तुम लोग जो है स्टॉप लॉस क्यों लगाया जाता है वो समझ गए हो। अब ये अंदाजा आता कहां से कि भाई सौ पॉइंट ही देना चाहिए, दो सौ पॉइंट ही देना चाहिए, डेढ़ सौ पॉइंट ही देना चाहिए, बैक टेस्ट करके। मैं मैं कितने ट्रेडर्स देख चुका हूँ भाई, मैं खुद मैं अपने आप इंक्लूड कर रहा हूँ इसमें कि कितने ट्रेडर्स है मेरे जैसे आलसी ट्रेडर्स है जो कि पिछले छह महीने एक साल का चार्ट खोल के आज तक देखे ही नहीं। जिस दिन मैंने ये किया ना भाई, एक एक दिन जाके देखा क्या हो रहा है, दो हज़ार बीस का मार्केट कैसा था, दो हज़ार इक्कीस का मार्केट कैसा था, दो हज़ार बाईस का मार्केट कैसा था, जिस दिन मैंने एक एक चार्ट खोल के देखे ना भाई, उस दिन से मेरे को ना ये जरूरत पड़ी ही नहीं किसी को बताने की। इतना कुछ मैंने वो तीन साल के चार्ट में देख के सीख गया हूँ भाई, सच बता रहा हूँ। ये तीन साल की ये मेहनत कर लेते हो ना भाई, तुमने तीन साल का हर एक दिन का चार्ट खोल खोल के तुम देख रहे हो बैंक निफ्टी का या निफ्टी जो भी ट्रेड करना चाहते हो तुम। इस वजह से मैं सिर्फ बैंक निफ्टी क्यों ट्रेड करता हूँ भाई, उसके मैंने चार्ट देखे हैं। ये बात कोई बताएगा नहीं, और शायद बता भी देंगे तो तुम अमल नहीं करोगे। आलसी भाई, मैं भी आलसी हूँ, मैं मान ये चीज, मैं आलसी था, लेकिन जिस दिन मैंने ये चेंज किया उस दिन पैसे आना चालू हुए, उस दिन से मैं डिसिप्लिन होना चालू हुआ, उस दिन से मैं स्ट्रेटेजी फॉलो करना चालू हुआ, क्योंकि मेरे को स्ट्रेटेजी पर भरोसा आया और मुझे पता चला, मुझे अंदाजा लगा कि कितना स्टॉप लॉस रखना चाहिए, कितना स्टॉप लॉस नहीं रखना चाहिए। तो तुम्हारे हिसाब से दरवाजा दिखा सकता हूं मैं, मैं चल के वो दरवाजे को पार करना है भाई। तो हो सकता है थोड़ा ये चीज you know आज मैं थोड़ी सी कड़वी बात कर रहा हूँ, मीठी कॉफी पी के भी कड़वी बातें कर रहा हूँ, लेकिन भाई ये सच है, ये रियलिटी है और ये जानना जरूरी है लोगों को, क्योंकि भाई ये चीजें बता नहीं रहे हैं, इस वजह से ये बताना जरूरी है। और अगर अच्छी लग रही हो तो फिर से लाइक कर देना भाई, अभी तक लाइक नहीं किया है तो। और एक चीज मैं ऊपर टिप्पणी भी देता हूँ और एक टिप भी दे देता हूँ तुम लोग को कि क्या तुम इसको इम्प्रोवाइज कर सकते हो। देखो, एक पहले जो है एक मूव होने का टाइम दे दिए, और अगर इनकेस मार्केट तुम्हारे साइड मूव हो जाता है ना, फिर जाके तुम लो पे लगा सकते हो स्टॉप लॉस अपना, फिर शिफ्ट कर सकते हो तुम स्टॉप लॉस। लेकिन पहले एक मूव होने का उसको है ना एक एरिया दो मार्केट को, ठीक है, सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट तुम्हारे हिसाब से जो तुम्हें सही लगता है, जो तुम बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहे हो। निफ्टी में शायद अलग हो सकता है, तुम निफ्टी में अगर चार्ट्स में देखोगे जाके कि भाई कितना अगेंस्ट मूव होके मार्केट फिर पलटता है, तुम्हें पता चलेगा कि यहाँ से ब्रेकआउट होके कितना मूव मार्केट करता है। अगर वापस से पलटना है, मार्केट हमारे साइड पे ही जाना है तो कितना जाता है और फिर बाद में पलटता है, है ना। तो ये सब चीजें तुम्हें बैक टेस्ट पे मालूम पड़ेगी। तो मैं एक अंदाजा दे देता हूं, मैं सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट के अराउंड होता है बैंक निफ्टी के अंदर। इतना तुम अगर मूव करने के लिए उसको है ना जगह देते हो, मेरे हिसाब से सौ पॉइंट एक काफी होते हैं पता करने के लिए पोजीशन की भाई सही है या गलत है। तो सौ पॉइंट एक तुम जो है स्टॉप लॉस लगा सकते हो। ये सब चीजों में मत पड़ो भाई कि स्टॉपलॉस हंटिंग, ये स्ट्रैटेजी वो स्ट्रैटेजी ऐसी वैसी। मैंने तुम्हें सब चीज बता दी भाई, स्ट्रैटेजी कहाँ से ढूंढनी है, स्टॉप लॉसेस कैसे ढूंढने हैं और क्या क्या चीजें करनी है, ये वीडियो में सभी बता दिया हूं मैं आज। तो I hope ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।
शाने देखे बोले बाबा यही है, मैंने पहुंचा किधर तू अभी भी यही है। This ain't no prophecy पर किया मैंने मैनिफेस्ट, we the best, तू माने या माने ना यही है। शाने देखे बोले बाबा यही है, मैंने।